हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। दोस्तों मई का महीना ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है और अब आने वाला है जून का महीना। तो उससे पहले दोस्तों मैं आपको लिस्ट बता दूं कि जून में कौन-कौन सी वेब सीरीज या फिर कौन-कौन सी मूवीज रिलीज होने वाली। और दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम उसी वेब सीरीज या फिर मूवी की बात करेंगे जो कि दोस्तों हिंदी में आपको देखने को मिलेगी। और फाइनली लास्ट में मैं आपको जो भी अदर लैंग्वेज की मूवीज या वेब सीरीज होगी वो मैं आपको बता दूंगा। तो चलो दोस्तों सबसे पहले हिंदी की बात कर लें। तो दोस्तों जून में जो सबसे पहला महीना हमारा स्टार्ट होने वाला है, यानी कौन सी डेट से वेब सीरीज या फिर मूवीज रिलीज होगी, तो दोस्तों वो है 4 जून। तो 4 जून को जो सबसे पहला कंटेंट रिलीज होगा वह है the family man season 2, जो कि Amazon Prime पे रिलीज होने वाली है। और दोस्तों ये बहुत ही मच अवेटेड वेब सीरीज थी, काफ़ी दिनों से दोस्तों इसका जो सीजन 2 था वो आगे बढ़ता चला गया था। तो फाइनली ये 4 जून को अब रिलीज होने वाला है। इसके बाद बात करें सेकंड वेब सीरीज की, जो कि 4 जून को रिलीज होने वाली है, इसका नाम है डोम, जो कि एक हॉलीवुड की वेब सीरीज होने वाली है और ये आपको इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में भी देखने को मिलेगी। इसके अंदर हमें फादर और सन की कहानी देखने को मिलती है। तो दोस्तों ये जो वेब सीरीज है ये Amazon Prime पे आपको देखने को मिलेगी और बहुत ही इंटरेस्टिंग वेब सीरीज ये भी होने वाली है। 4 जून के बाद अब बात करते हैं 9 जून की। तो 9 जून को रिलीज होने वाली है लोकी, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे हमें देखने को मिलेगी। और दोस्तों इसके जो पार्ट रिलीज होंगे वो वीकली रिलीज होने वाले हैं और ये आपको इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी। 9 जून के बाद अगर हम बात करें 10 जून की, तो 10 जून को रिलीज होने वाली Mx player की वेब सीरीज इंदौरी इश्क। और इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं 11 जून की, तो 11 जून को कई सारे कंटेंट रिलीज होने वाले हैं, जिसमें से सबसे पहला जो कंटेंट है वो है Sunflower, जो कि Zee5 की वेब सीरीज है, जिसमें आपको सुनील ग्रोवर देखने को मिलेंगे, रणवीर शौरी देखने को मिलेंगे और भी कई सारे कास्ट आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। और ये एक मर्डर मिस्ट्री वेब सीरीज होने वाली है। इसके बाद बात करते हैं सेकंड कंटेंट की, जो कि स्केटर गर्ल जो रिलीज होगी Netflix पे। और दोस्तों इसमें एक गांव की कहानी दिखाई गई, जो छोटे से गांव होते हैं वहां की बच्चों की कहानी दिखाई गई कि उनके अंदर कुछ सपने ना होते हुए भी फिर उसके बाद कैसे उनके अंदर चेंजेस आते हैं और किस तरह से वो स्केटिंग करने के लिए प्रेरित होते हैं, हमें इसके अंदर देखने को मिलेगी। तो वो रिलीज होगी 11 जून को। इसके बाद 11 जून को थर्ड कंटेंट रिलीज होगी लुपिन पार्ट 2, जो कि दोस्तों इसका पार्ट 1 काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ था और ये Netflix पे इसका पार्ट 2 रिलीज होने वाला है और ये आपको इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में भी देखने को मिलेगी। 11 जून के बाद हम आते हैं 18 जून पे, जहां पे हमें देखने को मिलेगी जग में थंडरम धनुष की क्राइम थ्रिलर मूवी और ये एक बहुत ही मच अवेटेड मूवी थी। तो ये दोस्तों हमें 18 जून को अब देखने को मिलने वाली है। 18 जून के बाद दोस्तों हम आते हैं 25 जून पे, जहां पे दोस्तों रिलीज होने वाली है Netflix की वेब सीरीज रे, जो कि सत्यजीत रे से प्रेरित है। और यहाँ पे दोस्तों 4 एपिसोड हमें देखने को मिलेंगे और इसके जो कास्ट है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल के, जहाँ पे हमें देखने को मिलता है मनोज बाजपेयी, अली फजल, के के मेनन और भी बहुत सारे कास्ट हमें इसके अंदर देखने को मिलेंगे। और दोस्तों ये वेब सीरीज बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। दोस्तों 25 जून को रिलीज हो रहा है Fast and furious 9, जिसका दोस्तों काफ़ी दिनों से वेट था, लेकिन I think 25 जून तक इंडिया में लॉकडाउन खुल सकता है। तो दोस्तों हो सकता है ये ओटीटी पे देखने को मिले, और अगर दोस्तों ओटीटी पे देखने को नहीं मिलता तो देखते हैं कि इसके जो मेकर्स हैं वो इंडिया में कब रिलीज करते हैं। बाकी ये 25 जून को वर्ल्ड वाइड रिलीज होने वाली है। तो इसी के साथ शेरदी मूवी भी हमें इसी महीने देखने को मिलने वाली है, जिसमें लीड रोल में आपको विद्या बालन देखने को मिलेंगे, लेकिन फाइनली अभी इसका डेट फाइनल नहीं हुआ, तो देखते हैं ये कब रिलीज होने वाली।
बाकी दोस्तों जून में और भी कई सारी मूवीज या फिर वेब सीरीज रिलीज होंगी, लेकिन दोस्तों उसका डेट अभी फाइनल नहीं हुआ, तो जैसे ही फाइनल होगा तो उसके बारे में भी हम वीडियो बनाएंगे। वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना, साथ ही लाइक शेयर कर देना। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।